ये कहां जा रही है अंकल जा गई प्ट पींट इसलिए तो बहूं आज आज नंवन मी नवरात्रों का लास्ट डे Renoji I hope आफ सब के नवरात्र भी काफी अछे रहे होंगे अपने भी काफी अच्छे रहे इन नवरात्रों में seriously बहुत enjoy किया इतने मंदिरों में भी गए और फ्री के काफी लंगर भी खाए तो आज है लास्ट टे तो सोचा की वीडियो बनाते हैं फ्रेंट्स को बोला कि या राज लास्ट या तो कहीं चलते हैं किसी मंदिर में चलते हैं इतने अच्छे-च्छे मंदिर आपने यहां पर तो वह तो देखते हैं जैसे भी फ्रेंट्स के साथ प्लैंट बनेगा तो करते हैं दिन को स्टार्ट बडूस से पहले हैं वेल्कम बैक तो जी चैनल आप देखें हैं ते मैंगनेटिक स्टूडियो चैनल को सब्सक्राइब करना जैसे यह नीचे दिखा र लड हैं जीचेस जैसे उिर्bels जाना ऑबार तोendenग करते हैं दिखना को सब्सक्राइब करते हैं दिल मैंगैं दोंड़ करते हैं जैसे उन्हें आ जतर हैं यह उरे गांच puls नहें धिल दिल अनल करते हैं दो cola और कि तो भाई अभी मुणी पहले बोल रही है कि जाना संख पुर्वाने एंभी मुणा कि यह अपना वांप पूजा रूम और चलते हैं पूजा रूम में यह होती यह भई सांख तो इसको जानना है हमको पर्वाने और सांख पर्वाने हम जाएंगे देविका में यह अपना बैई यह पड़ा है उल्टा यह बाभी यह तो अभी जाते हैं देविका सांख पर्वाने संखी पुच्छे में सिर्फ लगाने के लिए रूखो तब लेटे वह रहाँा कि इन्हों थीर है जब मैं नत्यार मतलब एक त्रहले यृम्हार नहीं विक्तले मांले और ज regular बार orff हमै रिखा के इंन्हों बूरॹरलान लगें इन्हों थ्यूरीय और मैं पिछले आदे जंटै कि तयार तो में तेयार मतलब यह को तेयार उरे तब इनको लेड नहीं हो रहा था और अब जहा जब मैं मतलब सिरफ शूस लिगाने के लिए के लिए रुको तब इनको लेट नहीं नंगुसा गया अच्छा बही काटना नहीं काटना नहीं बस काटना ठीक है बही मैं लगारों जूते और इनको अवजादा लेट हो रहे अजय काटना झाक सरे कि अपल आटा है है पर इनको ग्यश काटना झामा जरत को जा घ्समें बसक्फवादा है झाल झाल तो भी मैं पहुंच गया हूँ उदुमपूर की देविका साइट पे जहां पे हैं छोटे छोटे लेकिन बहुत ही प्यारे प्यारे मंदिर और बात करूँ देविका नदी की तो भाई बहुत गंदी हो गए यार की किसने है हम लोगों ने की है including मी बट पिछले काफी टाइम से अंडर देविका प्रोजेक्ट यहां पे बहुत ही ज़ादा काम होगा है यह काम ऐसे चलता रहेगा एंड जल्दी देविका जोगयोदंपूर के बहुत ही फेमस नदी है यह पूरी नदी यह जो पूरी साइट है यह बहुत ही अच्छा टूरी स्पोर्ट बनके बाहर आएगा तो अभी मैं चलता हूं ममी के साथ सांक पर बाते हैं उसके बाद चल सब्सक्राइब को अच्छा पर प्रवाली मैं ममी अधू कंद भा विय नगरी वडिकाल जिया नि log जिएतों कि दू नहीं तो बही सांग वेरा प्रबाग के आगे वापिस ममी के साथ गे थे और आके टी-शर्ट कर ली चेंज भाई बहुत बहुत जादा कर्मी पढ़ गी टेंपरेचर एकदम से बढ़ गया क्योंकि और पिछले साल इतना नहीं था मतलब जहां तक मुझे आद है क्योंकि मेरे करजन की शादी थी पिछले साल इसी मन्त और इतना टेंपरेचर नहीं था और इस साल कुछ जादा ही बढ़ गया तो अभी पहुंच गया गर पर वापिस और अब फ्रेंड को फोन किया कि चलो खहीं चलते हैं वह कर रहा है छलो यार तो अभी घर से निकलते है देखते हैं प्लांक नहीं बनता अगर बनता तो पहां गालता और नैहीं तो Bos इसने आपना पेहले का भी मिलनी हो भई जैसे ही मतलब रागव की राइट खतम होती है तो रागव से बात उगारा करेंगे तो बही यह रागव अपना भाई और अब भी हम वेट कर रहे हैं अपने बाकी फ्रेंड्स का शीवम और नाभू का और रागव के बारे मैं आपको बताता हूं मतलब यार बहुत देखें मेरे बहुत फ्रेंड्स हैं बट रागव मतलब बहुत ही जादा ब्राइट-माइडि बहुत है तो यह काल बूलेगा भाई उस दिन हम वाइम आता जा रहे थे उस दिन भी शीवम जी को मतलब रास्ते का रूट का पता नहीं होता है और और यह निकल जाते हैं अज बीजी रूट पे और आज भी कुछ सेम ही हो रहा है वैसा ही आज भी क्या हिस्ट्री तो भई उधुमपूर से ऊपर एक जगा पढ़ती है गंगेडा हाउसिंग कलोनी से ओपर बहुत ती प्यारी जगा है वहां से उधुमपूर का व्यू बहुत ही जबदस्त है तो अभी डिसाइड किया कि हम वहां पे जाएंगे शाम को वहां पे बैठते हैं खाते पीते है है और चलते हैं और यह हैं शीवम और नाभू इन्होंने खाणे पीने के लिए लिया सवांण वहांद सुग क्या गलिया शुदिक ड़्यवाद कंडियों कहले शुद्ध में जंद सेख लाव चिंद सब 25-25 अपर डालो तो ले लिया जो जो खाना था तो भी चल दी की बोचे तो भी जैसे की बताया था हम जा रहे हैं गंगेड़ा की तरफ लेकिन अभी आधे रास्ते हम पहुंचे और इन्हों ने खाने पीने का सारा स्वामान लगवग खतम ही कर दिया और अभी वेट कर रहे हैं छत्री-छत्री डून रहे हैं और भाई उपर क्यों नहीं जल रहे हो क्यों रुकियो किसको रुगियों यह हमारे भाईया जी है रास्ते में हमको मिल थोड़ा एड़वाइस कर रहे हैं कि कहां जाना चाहिए भाईया जी आपका नाम तंदी आफक नम है अनून ने ल्लीपक्मार और भाईया ने हमको डा जब उपर पहुंचेंगे तो पीएंगे क्या खाने का तो थोड़ा बोध है पीएंगे क्या तो अबीचलते हैं कि अरे हैं और पीजिए जाए है कि एब कर अ कि एब कर दाल कि एब करफ दो मैं कि एब एब भाई निकले तो थे हम गंगेडा जाने के लिए लकिन इन सब की वज़ा से मतलब यह शीवम की वज़ा स्पेशली यह चलता रहा है और हमको पता नहीं कौन सी जगह पूंच आ गया लाइट भी देखनी होती ना भाई यह शीवम भारिया की नानी जी का गर तो अभी हम अवास तो लगा रहे हैं लेकिन नानी जो है अभी लेकिन आने रहे हैं तो भाई यह दिखे हमको रास्ते में थोटी थोटी गाएं कहां वे अरे वापिस जाओ वापिस जाओ वही वही देखो यह गाएं बाग रही है और लेके जाएंगे इनको वापिस और यह देखो यह दो शूतर मुर्ग जिनको मैंने बोला था कि और वह सच बताओं न तो अब तक का बहुत घंदा दिन लिया मतलब ऐसे है यार मतलब बेकार का पेट्रोल भी वेस्ट किया और बेकार का मतलब सारा राइड किया कुछ नहीं जाना कहीं था जाना था गंगेड है उसके बाद शीवम ने लेते-लेते कहीं ले गया और मतलब सच विदाओं तो बड़ा गंदा दिन था और अभी फाइनली थोड़ा मूड कर आप था इसलिए मूड को थोड़ा अच्छा दरने के लिए अभी मैं और रागव आगे हैं उदुपूर मतलब गोल मार्किट आगे हैं यहां पे हम खाएंगे कलाडी और यहां पे उ तो पूरी तरह खजलोने के बाद फाइनली पहुंच गया पर वापिस और हुए क्यों है मतलब जाना कहीं था पहुंच गे कहां पर मतलब पूरा दे खराब गया और हुआ किसकी वाज़े से जस्ट शीवम की वाज़े तो अगर शीवम वीडियो देख रहे हो तो प्लीज अगर अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक करना कमेंट करना शेर करना एंड यस सब्सक्राइब जैसे नीचे दिखा रहना ऐसे चैनल सब्सक्राइब करना मत पोलना अगला व्लोग जल्दी तिल दें टेक केर एंड सी यू सूँ